हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू SSE Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम लोग एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक पढ़ने वाले हैं, सेंसस सेंसस 2011 से एक्जाम में बहुत सारे कोशन आते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फ्रस्ट कोशन के साथ, पहला कोशन है एस पर सेंसस 2011, दो पॉपुलेशन डेंसिटी ओफ इंडिया इस 2011 की जन गन्ना के अनुशार भारत का जन संक्या घनत्व कितना है तो यहां पर राइट एंसर क्या होगा, कितना है भारत का पॉपुलेशन डेंसिटी तो वह है 382, ओके 382 है यह है पॉपुलेशन डेंसिटी 2011 के सेंसस के एक्जारी नेक्स कोशन है कोशन नमबर टू, आज पर सेंसस 2011, लिट्रेशी रेट ओफ इंडिया इस 2011 की जनगर्ना के अनुशार भारत की साक्षरता दर कितनी है, तो भारत का साक्षरता दर कितना है, तो वह है 74% 74% है लिट्रेशी रेट, 2011 के सेंसस के एक्जारी नेक्स्ट कोशन और यहां देखिए, मेल का कितना है, मेल का हो गया आपका 82.10% फिमेल का है 65.46% और टोटल है 74% नेक्स्ट कोशन है, एज पर सेंसस 2011, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट ओफ इंडिया फॉर दा प्रियर 2001 to 2011 is, तो 2011 की जन्गन्ना के अनुसार, 2001 से 2011 की अवधी के लिए भारत की जन्संक्या व्रिद्धी धर कितनी है, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कितना है, तो राइट एंसर कितना हो जाएगा, 17.64% है, यह है पॉपुलेशन ग्रोथ रेट भारत का, ओके, next question है, according to census 2011, which one of the following state has the highest population in India, 2011 की जन्गन्ना के अनुसार, किस राज की जन्संक्या सबसे अधिक है, यह आप सभी लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश होगा यहाँ पर, राइट एंसर, उत्तर प्रदेश, सबसे ज्यादा population किस राज का है, उत्तर प्रदेश का है, next question है, according to census 2011, least population, least populous state is, तो सबसे ज्यादा population तो उत्तर प्रदेश में है, और सबसे कम population किस राज का है, वो है सिक्किम, सिक्किम का सबसे कम population है, next question, According to census 2011 Which one of the following state Has the highest density of population in India 2011 की जन्गन्ना के अनुशार निम्न लिखित में से किस राज में भारत में जनसंख्या का घनत वह सबसे अधिक है Okay, highest density जो है किस राज का है वो है बिहार का Okay, बिहार होगा यहाँ पर right answer Next question है According to census 2011 Least populated union territory in India is 2011 की जन्गन्ना के अनुशार भारत में सबसे कम अबादी वाले किंद्र सासित प्रदेश कौन से है तो right answer कितना क्या हो जाएगा Right answer होगा लक्षदूईप लक्षदूईप जो है यह least populated union territories है Next question According to census 2011 Highly dense union territory in India 2011 की जन्गन्ना के अनुशार भारत में अप्त्याधिक शन्गन केंद्र सासित प्रदेश कौन सा है वो है डेली 11 की जन्गन्ना के अनुशार शर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज कौन सा है वो है केरल ठीक है केरल हो जागा यहाँ पर राइट एंसर Next question है According to census 2011 State with the lowest sex ratio तो highest हो गया केरल लोइस्ट कौन सा हो गया तो राइट एंसर क्या हो जाएगा lowest हो जाएगा हरियाना हरियाना यहाँ पर correct एंसर है Next question According to census 2011 State with the lowest lowest literacy rate ओके तो lowest literacy rate जो है वो किस राज़का है वो है बिहार का ओके lowest literacy rate किस राज़का है बिहार का Next question है What is the position of मद्दे परदेश with respect to the total population in India तो मद्दे परदेश का जो है कौन सा अस्थान है अगर हम बात करें कुल जन संक्या की द्रिष्टी से तो तो right answer हो जागा यहाँ पर fifth Okay, fifth जो है यह right answer है क्योंकि highest तो population है वो तो है उत्तर परदेश का Second highest है बिहार का third है महरास्टरा का fourth है West Bengal का और fifth है मद्दे परदेश का Next question है What is the percentage of the urban population in India as per the census 2011 2011 2011 की जन गन्ना के अनुशार भारत में सहरी जन संक्या का परतीसत कितना है Urban की बात करें हम लोग तो 31.16% है यह है urban population Next question है Which state of India has a negative population growth rate as per the census 2011 है ना negative growth rate है यहाँ पर negative growth rate है वो है नागा लैंड का है ना Next question है Which is the largest tribal group of India as per census 2011 2011 की जन गन्ना के अनुशार भारत का सबसे बड़ा अदिवासी समू कौन सा है वो है भिल भिल जो है यह सबसे बड़ा अदिवासी समू है Next question है According to census 2011 Which is the second most spoken language in India तो भारत में दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भासा कौन सी है वो है बंगाली है ना बंगाली यह है दूसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भासा पहली हिंदी है Next है Who is the 2011 census commissioner of India भारत के 2011 की जन्गन्ना आयुक्त कौन है तो वो कौन है उनका नाम क्या है CM. चंद्रमौली जो है इनका नाम है CM. चंद्रमौली Next question According to census 2011 State and Union Territory with highest SC population है ना तो State and Union Territory with highest SC population तो वो किस राज का है? वो है उत्तर प्रदेश का है ना उत्तर प्रदेश has the highest scheduled caste population उसके बाद कौन सा है West Bengal फिर है बिहार Next question है Motto of census 2011 Motto क्या था? Theme क्या था? वो था our census our future है ना आवर census आवर future जो है यह है motto याने कि theme Next है According to census 2011 Most populated district तो most populated district जो है यह कौन सा है? तो यह है थाने है ना थाने हो जागए यहाँ पर correct answer Next question है What is the percentage of rural child population to the total child population of the country in India as per the provisional population totals of census 2011? 2011 की जनगना के अंतिम जनशन का आयोग के अनुशार भारत में देश की कुल बाल जनसंख्या में ग्रामीन बाल जनसंख्या का परतिसत कितना है? तो वो कितना है? तो 74.05% है Next question है According to census 2011 Most populated city तो most populated district तो थाने था लेकिन most populated city कौन सा है? वो है मुंबई है ना मुंबई है most populated city Next question है According to census 2011 Least populated city कौन सा है? तो least populated city हो जाएगा कपूर थाला जो है यह है least populated district ओके Next question है According to census 2011 district with highest sex ratio है ना? तो कौन सा district का सबसे highest sex ratio है? तो right answer क्या हो जाएगा? माहे हो जाएगा यहाँ पर correct answer ओके तो यह रहे census 2011 से related most important 25 MCQ आने वाले CHSL और MTS exam के लिए है ना? तो इन सभी question को आपको याद कर जाना है और इसका PDF जो है यह telegram channel पर भी आपको मिल जाएगा और नीचे description box में link होगा वहाँ से भी मिल जाएगा तो मिलते हैं आपसे next video में तब तक के लिए All the best